नमस्कार, क्विक न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं विरत दुबे। आइए जानते हैं क्यों German Chancellor ने Vladimir Putin की रणनीति को Scorched earth tactics कहा है। German Chancellor Olaf Scholz ने हाल ही में कहा कि रूसी राष्ट्रपति Vladimir Putin की रणनीति झुलसी हुई पृथ्वी की रणनीति रूस को Ukraine पर युद्ध जीतने में मदद नहीं करेगी। राष्ट्रपति Vladimir Putin ऊर्जा और भूख को हथियारों के रूप में इस्तेमाल कर रहे थे। Scholz की टिप्पणी तब आई जब ऊर्जा के बुनियादी ढांचे पर निरंतर रूसी बमबारी के कारण Ukraine को अपने निवासियों से बिजली के उपयोग में कटौती करने को कहना पड़ा। झुलसी हुई पृथ्वी की रणनीति एक सैन्य रणनीति का हिस्सा है जो ऊर्जा आपूर्ति, पुलों, कृषि क्षेत्रों, सड़क और रेलवे लिंक आदि दुश्मन के लिए उपयोग की जाने वाली किसी भी चीज को नष्ट करने में सहायक होती है। रणनीति युद्ध को बनाए रखने के लिए दुश्मन के संसाधनों को समाप्त करने की कोशिश करती है और लड़ाकों और गैर लड़ाकों को समान रूप से भारी कष्ट देकर उनका मनोबल भी तोड़ती है। 1977 में जिनेवा कन्वेंशन के द्वारा इस रणनीति के तहत नागरिकों को नुकसान पहुंचाने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। ऑक्सफोर्ड रेफरेंस के अनुसार इस शब्द का पहली बार प्रयोग 1937 में चीनी जापानी संघर्ष की एक रिपोर्ट में किया गया था। झुलसी हुई पृथ्वी नीति प्राचीन काल से ही युद्ध का हिस्सा रही है। खाना बदोश सीथियन ने राजा डेरियस द ग्रेट के नेतृत्व में पारसी अचमेनिद साम्राज्य के खिलाफ युद्ध में इसी रणनीति का प्रयोग किया था। इस रणनीति के उपयोग का एक उल्लेखनीय उदाहरण 1864 में अमेरिकी गृह युद्ध के दौरान आया, जब Union general William Tecumseh Sherman और उनके सैनिकों ने कॉन्फेडरेट क्षेत्रों में मार्च करते हुए सब कुछ जला दिया। इस अभियान को मार्च टू द सी के नाम से जाना जाता है। भारत में मराठा नेता छत्रपति शिवाजी की सेनाएं झुलसी हुई पृथ्वी की रणनीति के लिए जानी जाती थीं। इतिहासकारों ने कहा है कि मराठा दुश्मन के शहरों को लूट और जला दिया करते थे, लेकिन नागरिकों को नुकसान या धार्मिक स्थलों को अपवित्र नहीं करते थे।